chandragupt_Maurya वंश, हम लोग पढ़ रहे हैं कि मौर्य साम्राज्य, और मौर्य साम्राज्य के जो संस्थापक है वो chandragupta_Maurya हैं। chandragupta_Maurya के माता का नाम मोरा था। इसने क्या किया था दोस्तों, इसने चाणक्य की सहायता से मगध के अंतिम शासक धनानंद को पराजित किया था। और चाणक्य इसके शासक इसके साथ क्यों दिया था chandragupta_Maurya को, क्योंकि जो धनानंद था वो चाणक्य की एक बार बेइज्जती करवा दिया था अपने राज्यसभा में बुलावा करके, इसलिए चाणक्य ने अपने नीति के अनुसार chandragupta_Maurya से मिला, अपने साथी बनाया। हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। और इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं दोस्तों मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ने वाले हैं। और मौर्य साम्राज्य के बारे में दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं कि मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि हम लोग भारत के नक्शा के द्वारा समझेंगे कि ये कौन-कौन से लड़ाई लड़ा है दोस्तों, और इसके मृत्यु कब हुआ था, इसके सारे चीज़ यहाँ पर बोर्ड पर लिख दिया गया है। आप सभी को एक एक लाइन बाय लाइन दोस्तों समझाया जाएगा और आप सभी नोट्स बनाते हुए चलिएगा, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आज हम लोग कवर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को दोस्तों। वीडियो को एंड तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि 10 से 20 मिनट की वीडियो में आपसे वो सारे बात कवर होने वाला है जो आप सब आप सभी इतना दिनों तक जो जिस बात से डर रहे थे। तो एक एक लाइन को बात करेंगे। पहले मैं आपसे थोड़ा सा कहानी बता दूं, उसके बाद इस फिगर पर सारे चीज़ मैं कवर करवा दूंगा, ठीक है। अभी पिछला वीडियो मेरा आया था दोस्तों सिकंदर से रिलेटेड, जो कि बहुत ही बेसिक तरीके से उसमें हमने समझाया था। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख लीजिएगा।
चिल्लावे ना कि चिल्लाई त
अब बात करते हैं हम लोग मौर्य साम्राज्य के बारे में। मौर्य साम्राज्य के बारे में बात करते हैं तो मौर्य साम्राज्य जो है दोस्तों, जिसके संस्थापक chandragupta_Maurya जी हैं, जिसके संस्थापक कौन है, chandragupta_Maurya। chandragupta_Maurya जो था वो क्या करता है, chandragupta_Maurya के माता का नाम मोरा था। ये निम्न जाति से बिलोंग करता था और ये जैन धर्म के शिक्षा भी लिया था। इसके जो इसके यहाँ पर देखिएगा, एक एक लाइन को मैं कवर करवाने वाला हूँ। इस लाइन को जो देख रहे हैं, एक एक लाइन को अभी हम कवर करवाने वाले हैं। देखिएगा इस लाइन को, मौर्य वंश के संस्थापक chandragupta_Maurya थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि मौर्य वंश के संस्थापक कौन है। तो आप सभी को बताना होगा कि मौर्य वंश के संस्थापक जो हैं वो chandragupta_Maurya हैं, ठीक है। उसके बाद इनकी माता का नाम मोरा था। इनकी माता का नाम यानी कि chandragupta_Maurya जो थे, chandragupta_Maurya जो थे, इनके माता का नाम क्या था, chandragupta_Maurya के माता का नाम क्या था, मोरा था। ये, ये निम्न जाति के थे, यानी कि ये बहुत ही छोटे जाति से बिलोंग करते थे। कौन, chandragupta_Maurya जी, ये बहुत ही छोटे जाति से बिलोंग करते थे। नेक्स्ट, इनकी शिक्षा तक्षशिला, इनकी शिक्षा ये भी देखिए दोस्तों, जो मैं रेड पेन से जो घेरा डाल रहा हूँ वो बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, उसको नोट कर लीजिएगा, क्योंकि यही पॉइंट एग्जाम में पूछे जाते हैं।
Maurya vansh के संस्थापक chandragupta Maurya थे। इनकी माता का नाम मोरा था। ये निम्न जाति के थे। इनकी शिक्षा तक्षशिला में हुई थी, यानी कि इनकी जो शिक्षा पूछा जाएगा कि इनकी जो शिक्षा थी वो कहाँ पर हुई थी, तो तक्षशिला में हुई थी, ठीक है, हुई थी। चाणक्य के सहयोग से chandragupta Maurya धनानंद को अंत कर दिया, यानी कि धनानंद। अब बात आता है कि धनानंद को अंत किसके सहयोग से chandragupta Maurya जो थे वो जो धनानंद थे, धनानंद कौन था दोस्तों समझ लीजिएगा, एक पॉइंट धनानंद को थोड़ा सा समझ लेते हैं, धनानंद कौन था। तो धनानंद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, धनानंद कौन था, यहाँ पर हो गया दोस्तों अपना मगध, और मगध के अंतिम शासक धनानंद था, धनानंद था। कौन था दोस्तों, मगध के अंतिम शासक कौन था, धनानंद था। और धनानंद पर क्या किया किसने दोस्तों, chandragupta Maurya, चंद्रगुप्त Gupt Maurya क्या कि आक्रमण कर दिया। किसकी सहायता से दोस्तों, तो चाणक्य, चाणक्य विदाउट चाणक्य के बिना सहयोग से chandragupta Maurya धनानंद पर विजय पा ही नहीं सकता था। तो अब देखिए चाणक्य ने क्यों इसका साथ दिया, आखिर चाणक्य का क्या आखिर इसमें फायदा होने वाला था कि चाणक्य ने chandragupta Maurya का साथ दिया। तो चाणक्य की फायदा यही था कि जो जो धनानंद था वो चाणक्य का एक बार बेइज्जती कर दिया था, अपने सभा में बुला करके इनका क्या कर दिया था, बेइज्जती करा कर दिया था। और इसी व्यक्ति इसी बेइज्जती के बदला लेने के लिए चाणक्य ने एक नीति अपनाया। चाणक्य की एक नीति थी दोस्तों, चाणक्य ने अपना एक नीति अपनाया कि चाणक्य जो था वो chandragupta Maurya से मिल करके और इस पर बोल दिया चढ़ाई करने के लिए। और जब chandragupta Maurya चढ़ाई कर दिया और धनानंद पर अपना विजय प्राप्त कर लिया, और जो चाणक्य जो chandragupta Maurya है वो क्या कर लिया, chandragupta Maurya यहाँ पर अपना जाकर के शासक जमा लिया। जब चढ़ जो जब जब chandragupta Maurya जो था वो मगध पर जब शासन करने लगा तो इधर जो उस समय आया था ना सिकंदर, कौन आया था दोस्तों, सिकंदर। सिकंदर आया था ना कितना में, 325 ईसा में जब लौट गया भारत से, और 316 में बनाया था, 26 में ना, 326 ईस्वी में बनाया था वो भारत पर कब्जा करने के लिए, भारत पर राज करना चाहता था, वही सिकंदर है। आप सभी को मैं इस वीडियो के बारे में बता रहा था कि इस वीडियो को मैंने बहुत बेसिक तरीके से समझाया है, आप सभी जाकर के देख लीजिए, वीडियो प्ले लिस्ट में है, ठीक है। जो सिकंदर था दोस्तों, भारत पर विजय प्राप्त करने के लिए 326 ईस्वी में एक, एक अपना योजना निकाला था और भारत आया था, जिसमें उसने पोरस के राजा को जीत लिया था। यहाँ पर पोरस था दोस्तों, पोरस, और पोरस को दोस्तों विजय प्राप्त कर लिया था। सिंधु नदी को पार करके इसकी जो, इसको सॉरी झेलम नदी, कौन सी नदी दोस्तों, झेलम नदी को पार इसके सेना ने कर दिए थे। किसके सेना, जो दोस्तों सिकंदर था उसके सेना जो थे, जो सिकंदर था दोस्तों, सिकंदर के सेना ने, सिकंदर के सेना ने दोस्तों क्या किया था, सिकंदर के सेना ने क्या किया था, सिकंदर के सेना ने झेलम नदी को पार करके पोरस, सॉरी पार नहीं किया था, यहाँ यहीं पर, यहीं पर दोस्तों बीच मझधार में, यानी कि उसके तट पर, झेलम नदी के तट पर, झेलम नदी के तट पर सिकंदर और पोरस के बीच एक लड़ाई हुई, जिसमें सिकंदर अपना विजय प्राप्त कर लिया और पोरस के राजा जब हार गए तो सिकंदर क्या किया था दोस्तों, इसको अपना दोस्त बना लिया था, मित्र बना लिया था और अपनी रुखसाना औरत से इसके हाथी में कलाई में राखी बनवाए थे, क्योंकि बहुत ही मजबूत था। और इसकी सहायता से जब सिकंदर दोस्तों चला गया, जब सिकंदर चला गया तो अपना एक सेनापति था Seleucus Nicator, Seleucus, Seleucus, Seleucus Nicator था दोस्तों, निकेटर, निकेटर था। जब दोस्तों ये सिकंदर जब जा रहा था भारत छोड़ करके, क्योंकि इसकी सेना जो थी वो झेलम नदी को पार कर लिया, लेकिन ब्यास नदी को पार नहीं कर पाई। क्या नहीं कर पाई दोस्तों, यहाँ पर तो था ब्यास नदी, और ब्यास नदी को इसकी सेना कर दी कि हम भैया पार नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आगे बैठा है धनानंद, और धनानंद मगध के अंतिम शासक जो था बहुत ही मजबूत था। इसीलिए जब इसकी सेना ने यहाँ पर जब ब्यास नदी को नहीं पार कर पाई तो सिकंदर भैया अपना लौट गया, अंतिम रास्ता लौट गया, भारत से लौट गया कितने में, 325 ईस्वी में लौट गया, ठीक है। और उसकी 323 में उसकी जन्म मृत्यु भी हो गई थी दोस्तों, 323 बीसी में उसकी मृत्यु भी हो गई थी। किसकी दोस्तों, तो सिकंदर की। बहुत ही बेसिक पॉइंट बता रहा हूँ, आपसे जानना बहुत जरूरी है। तो सेल्यूकस निकेटर को तो छेड़ करके चला गया था, छोड़ करके चला गया था। अब क्या किया, जब सेल्यूकस निकेटर देखा कि chandragupta Maurya बैठा है, तो भैया इन इसने सोचा कि भैया ये तो कमजोर होगा, ये तो कहाँ लिए कमजोर होगा जी। तो ये सेल्यूकस निकेटर ने क्या किया, सेल्यूकस निकेटर ने क्या किया कि मगध पर हमला कर दिया। मगध पर क्या कर दिया, हमला कर दिया। जब मगध पर हमला कर दिया तो chandragupta Maurya इसको हरा दिया। भैया ये भी तो बढ़िया था, तभी तो धनानंद को हरा करके गया ना जी, इसको तो समझ में नहीं है कि ये बढ़िया है। अब ये सेल्यूकस निकेटर ने क्या किया, अब अपना चलाकी दिखाया और ये क्या किया कि इस पर आक्रमण कर दिया। किस पर, मगध पर, जो कि उस समय शासक कौन था, chandragupta Maurya था। तो इसने तो भैया इसको हरा दिया। अब इसने सेल्यूकस निकेटर क्या किया कि अपनी बेटी की शादी, यहाँ पर सारी चीजें अभी है दिखाएंगे इसमें, अपनी बेटी की शादी क्या किया chandragupta Maurya के साथ कर दिया। अपने एक मेगास्थनीज जो उसके राजदूत था और उसको मेगास्थनीज को chandragupta Maurya के दरबार में विदा कर दिया कि जा भाई तू वहीं पर देखभाल कर और मेरी बेटी को भी देखभाल करते रहना। समझ गए ना बात को। अब देखिए यहाँ पर कुछ समझ लेते हैं। हमने समझाया था कि अंत कर दिया और धनानंद की पुत्री, धनानंद की पुत्री दुर्धरा, धनानंद की जो पुत्री थी दोस्तों दुर्धरा से विवाह कर लिया। यानी कि दोस्तों जो chandragupta Maurya था वो धनानंद की पुत्री दुर्धरा से भी विवाह किया था। किससे, दुर्धरा से chandragupta Maurya विवाह कर लिया था, ठीक है, विवाह कर लिया लिया। जब chandragupta Maurya मगध का शासक था, जब मैंने बताया ना कि chandragupta Maurya जब मगध के दोस्तों शासक था, तब सेलुकस निकेटर, सेलुकस निकेटर क्या किया, सेलुकस निकेटर ने आक्रमण किया था। मैंने अभी बताया था कि जब मगध के शासक chandragupta Maurya था उस समय सेलुकस निकेटर ने एक हमला किया था। मैंने अभी बताया कि नहीं बताया? बताया ना, हमला किया दिया, लेकिन चंद्रगुप्त उसे पराजित कर दिया। चंद्रगुप्त उसे दोस्तों पराजित कर दिया। किसे? सेलुकस निकेटर को चंद्रगुप्त मौर्य ने पराजित कर दिया और उसकी बेटी कार्नेलिया। और दोस्तों जब सेलुकस निकेटर की जो बेटी थी आ, कौन थी? तो कार्नेलिया थी, उससे क्या किया, ब्याह कर लिया। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। देखो भैया, दहेज के लिए तो अभी भी जो पूर्वजों के भी जो थे ये लोग जो था, ये लोग जो थे वो धन के लिए अपने आ, क्या बोलते हैं वो दहेज के लिए कितना भी शादी कर लिया था, ठीक है ना। अभी आप लोगों ने जब देखे तो उस समय जब अजातशत्रु के पिता के बारे में बात कर रहे थे तो अजातशत्रु भी उसी, उसी के पिता को मारा था कि भैया वो तो चार चार पाँच शादी कर लिए थे, हमारा खुद शादी नहीं कर रहे हैं जी, ऐसे कैसे होगा। तो भैया ये जो है ना अपना अपना देश, इसमें पहले से ही दहेज प्रथा की बात चली आ रही है, समझ रहे हो ना। अब दहेज में इसने जो था चंद्रगुप्त मौर्य सेल्यूकस निकेटर से पाँच छः बहुत सारे देश लिया था दोस्तों, ठीक है ना। उसने कार्नेलिया से ब्याह कर लिया। चंद्रगुप्त मौर्य ने भी सेल्यूकस निकेटर को 500 हाथी दान में दिया था दोस्तों, तोहफा के रूप में सेल्यूकस निकेटर को चंद्रगुप्त मौर्य ने 500 हाथी दान में दिया था, ठीक है ना भैया। क्योंकि इसने जो था सेल्यूकस निकेटर इनको 5-6 राज्य भी दिया था, किसको? चंद्रगुप्त मौर्य को। तो इसने भैया 500 सिर्फ हाथी दे दिया, ठीक है, हाथी दिया। सेल्यूकस निकेटर ने अपने एक राजदूत मेगास्थनीज, मेगास्थनीज दोस्तों, मेगास्थनीज को सेल्यूकस निकेटर ने चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, किसके दरबार में दोस्तों? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में सेल्यूकस निकेटर ने मेगास्थनीज को विदा किया, ठीक है, कि भैया जाओ तुम वहीं पर आना, मेरा बेटी भी है उसमें देख रेख करते रहना, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म की शिक्षा, जैन धर्म की शिक्षा शिक्षा भद्रबाहु से, यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो जैन धर्म की शिक्षा किससे लिया था? तो भद्रबाहु से लिया था, लिया था। इनका मृत्यु दो सौ अंठानवे बीसी में हो गया था दोस्तों। कितने में? दो सौ अंठानवे बीसी में हो गया। किसकी जन मृत्यु दोस्तों दो सौ अंठानवे में? तो जैन धर्म की, सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य की इसमें मृत्यु हो गई थी। तो आप सभी इस बताइएगा कि सारे पॉइंट को कवर कर पाए कि नहीं कर पाए, ठीक है। एक बार मैं और एक बार रिपीट कर देता हूँ उसको, मैं एक बार शुरू से अंत तक बता देना चाहता हूँ कि चंद्रगुप्त मौर्य वंश, हम लोग पढ़ रहे हैं कि मौर्य साम्राज्य, और मौर्य साम्राज्य के जो संस्थापक है वो चंद्रगुप्त मौर्य हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के माता का नाम मोरा था। इसने क्या किया था दोस्तों? इसने चाणक्य की सहायता से मगध के अंतिम शासक धनानंद को पराजित किया था। और चाणक्य इसके शासक इसके साथ क्यों दिया था चंद्रगुप्त मौर्य को? क्योंकि जो धनानंद था वो चाणक्य की एक बार बेइज्जती करवा दिया था अपने राज्यसभा में बुलावा करके।
इसलिए चाणक्य ने अपने नीति के अनुसार chandragupta Maurya से मिला, अपने साथी बनाया और उसके बाद chandragupta Maurya को बोला कि चलो भैया वहाँ पर चल तू, मैं हूँ ना, चल वहाँ पर। जब चला भैया तो धनानंद, मगध के शासक धनानंद को हरा करके chandragupta Maurya वहाँ के शासक बन गया। और जब वहाँ के शासक बना तो ये सेल्यूकस निकेटर जो है, जो किसके सेनापति था, सिकंदर के सेनापति था। कौन? Seleucus Nicator. Seleucus Nicator Sikandar के सेनापति था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, ठीक है। और जब ये था तो इसने देखा कि भैया ये तो चलो इस पर, इस पर क्या कर देते, कब्जा कर देते। जब इस पर कब्जा करने के लिए सोचा ये सेल्यूकस निकेटर, तो भैया ये तो हार गया सेल्यूकस निकेटर, क्योंकि chandragupta Maurya ऐसे भी भैया बढ़िया रही था, ठीक है। तो इसने अपनी बेटी कार्नेलिया से, सेल्यूकस निकेटर की बेटी कार्नेलिया से chandragupta Maurya क्या किया, ब्याह कर लिया भैया, क्योंकि दो तीन ब्याह किया था chandragupta Maurya, ठीक है ना। पहले के ये भैया ये ब्याह करने पर लगे ही थे। धनानंद की एक बेटी से ब्याह किया था, फिर इसके बेटी से, क्या चल रहा है यार आजकल। देखो आज एक एक चलाना मुश्किल है, कल दो दो तीन दिन चला रहा था, हाँ था ना। तो ये रहा दोस्तों मौर्य साम्राज्य के बारे में, मौर्य साम्राज्य के बारे में जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। और नेक्स्ट, अ, नेक्स्ट, अ, बात करने वाले हम लोग chandragupta Maurya को दोस्तों विष्णुगुप्त या कौटिल्य भी कहते हैं, आप सभी को पता होना चाहिए, बहुत बेसिक बात है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे बिंदुसार के बारे में, जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बता दीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत थोड़ा सा आप सभी के लिए मेहनत किया जा रहा है दोस्तों। और शेयर जरूर कीजिएगा वीडियो का, क्योंकि इतना महत्वपूर्ण और, आ, बहुत ही ट्रिक द्वारा वीडियो सारे भाइयों के पास पहुंच पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।